नमसकार दोस्तों मैं दिनेज जोशीए एक बार फिर से आप सभी महत्वा कांगशील लोगों का हमारे अपने यूट्यूब चैनल दिनेज जोशीएश पयर टू इंसपयर में हार्दीक स्वागत करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में एक बार फिर से हम बात करने वाले हैं What is Network Marketing? Network Marketing क्या है? ठीक है? एक बार फिर से इसको हम थोड़ा सा ब्रीफ करते हैं देखो Network Marketing एक्चुल में वो बिजनेस है Network Marketing वो बिजनेस है जो बहुत तेजी से आपके आस पड़ोस में फैल रहा है आपको पता चले या ना चले लेकिन एक्चुल में ये बहुत तेजी से आपके आस पड़ोस में फैल रहा है अगर आप इस business के साथ जुड़े हुए है तो बहुत अच्छा है बहुत अच्छी बात है जो नहीं जुड़े हैं तो जितनी जल्दी हो सके इस business को start कर लीजी ये बाते मैं क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मेरे पास इसके proofs है मेरे पास इसकी आज की statistics है जो की ये साफ साफ बोल रही है कि हमें network marketing business करना चाहिए लेकिन क्यों करना चाहिए? इस चीज के उपर हम बात करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर इस वीडियो के पूरा देखिएगा मेरी कोशिश रहेगी छोटी से छोटी वीडियो बना कर उसमें ज़्यादा से ज़्यादा information देने की आपको कोशिश करूँ दोस्तों network marketing के बारे में आप आज तक जो भी जानते हैं जो भी आपने सुना हैं या जो भी आपका experience है इस वीडियो को देखते समय थोड़ी देर के लिए उस information को उस knowledge को थोड़ा सा side में रखके इस वीडियो को देखिएगा और देखिएगा कि क्या possibilities है network marketing के अंदर आज ही जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे कि network marketing मैं क्यों करूँ मैं क्यों करूँ network marketing मैं तो job करता हूँ मैं तो business करता हूँ मैं network marketing क्यों करूँ या मैं housewife हूँ मेरे पास time नहीं है मैं network marketing कैसे करूँ तो ये कुछ एक question है जिनके बारे में हम इस वीडियो के अंदर जवाब देने वाले हैं और एक बार दुबारा मैं आपको remind करवाना चाहूँगा दोस्तों मैं आपके लिए पूरी की पूरी series बनाता हूँ ठीके और उसमें हम सारी queries को clear करते हैं तो जितने भी लोग हैं आज पहली बार अगर हमारे channel पे आए हैं तो आप सभी लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि इस channel को subscribe कर लिजिए ताकि हमारे आने वाली next videos की notification आपको regularly मिलते रहें और कोई भी video आप से miss ना हो तो आईए बात करते हैं कि why network marketing मैं network marketing क्यों करूँ network marketing को लेकर दोस्तों मेरे views अलग हो सकते हैं आपके views अलग हो सकते हैं जितने भी लोग इस video को देख रहे हैं सभी लोगों के views अलग-अलग हो सकते हैं network marketing को लेकर जो लोग network marketing business से जुड़े हुए हैं जैसे मैं जुड़ा हुआ हूँ obviously वो लोग positive ही बोलेंगे लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी है मार्केट में जो की negative भी बोलते हैं तो अगर आपको थोड़ा सा भी interest है या इसके बारे में जानना चाहते हैं तो हमें actually देखना ये चाहिए कि जो top most people है इस दुनिया के या इंडिया के उन लोगों का क्या कहना है network marketing के बारे में तो आज में कुछ successful लोगों की जिनोंने इतिहास लिखे हैं ऐसे कुछ successful लोगों की quotations मैं आप लोगों के बीच लेकर आया हूँ collect की है मैंने कि उनका क्या कहना है ठीक है एक एक करके हम उन्हें देखते हैं सबसे पहले है Dr. A.P.J. अबदुलकलाम साब उनके परीचा देने की मुझे जरूरत नहीं है कि वो कौन है क्या है और क्या उनकी काबिलियत है इसके बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है Dr. A.P.J. अबदुलकलाम साब का कहना है दोस्तों कि network marketing is the fastest growing business of 21st century which must be joined by every man and woman globally otherwise you can never get the best of your youth age समझी है इस चीज़ को और मुझे इनकी इस बात से एक चीज़ साफ नज़र आती है जो इनका reason है ये कहने का because जो हमने स्कूल में पढ़ा या जो भी हम सीखते हैं स्कूल में उससे हम सिर्फ जॉब करने वाले परसन बनते हैं study पुरा करने के बाद हमें से 99% लोग जॉब के पीछे भागने लग जाते हैं जॉब ढूनने लग जाते हैं डॉक्टर साब का ये कहना इसलिए है कि network marketing हमें इसलिए करनी चाहिए because जिस लेवल की education हमें network marketing से सीखने को मिलती है practical और theoretical वो हमें school में नहीं मिलती तो इसलिए हर किसी को life में कम से कम एक बार network marketing को जरूर करना चाहिए उससे पता चलता है कि actual public dealing क्या है actual relationship building क्या है business के अंदर in terms of network marketing अब हम बात करते हैं Mr. Robert Kiyosaki की best seller, best author है business books के इनके बारे में भी बताने की जरूरत नहीं है इनका क्या कहना है network marketing के बारे में ये कहते हैं कि richest people in the world build networks everyone else is trained to look for work जैसा कि मैं पहले ही कह चुका हूँ कि जो schools में पढ़ाई होती है वो हमारी jobs के लिए होती है लेकिन जो richest person है वो क्या करते हैं वो network बनाते हैं इसको मैं आगे आपको explain करूँगा इससे पहले हम देखते हैं कि Bill Gates साब का क्या कहना है Bill Gates साब के बारे में भी बतानी की जरूरत नहीं है वर्ल्ड के जो richest persons हैं उनमें से एक नाम आता है Mr. Bill Gates साब का तो उनका क्या कहना है network marketing के बारे में वो कहते हैं कि if I would given a chance to start all over again I would choose network marketing दोस्तों Bill Gates साब को कौन नहीं जानता वो खुद कहते हैं कि अगर मुझे अपने जीवन में सब कुछ दुबारा शुरूर करना पड़े तो मैं network marketing से अपने जीवन को दुबारा start करूँगा क्योंकि उनको पता है कि network marketing की power क्या है network marketing की power को समझने के लिए मैं आपको example देता हूँ मुके शंबानी साब है मुके शंबानी साब ने अपना एक network बिचाया जिसको हम जीवन के नाम से जानते हैं उन्होंने mobile network बिचाया है for example अब उनके पास क्या है आज की date में 30 million Indians जुड़ गए है लोग जीव का connection यूज कर रहे है और अगर आज की date में मुके शंबानी साब को एकदम से जरुत पड़ जाती है 500 million rupees की Indian rupees की हम बात करते हैं तो यहां उनको क्या करना पड़ेगा उनको simply एक 5 रूपे का offer निकालना है just 5 rupees का offer निकालना है के शंबानी साब के पास पहुंच जाता है this is power of network network marketing के अंदर भी ऐसा ही होता है दोस्तो जब आपका एक structure बन जाता है जब आपका एक बहुत बड़ा network बन जाता है तो पूरे network से अगर एक एक person आपके लिए एक एक दो दो रूपे की sale भी निकालता है तो आपके पास मन्थली लाखो रुपे कटे होते है ऐसा ही होता है network marketing business में अभी और भी कुछ कारण होंगे कि हमें network marketing business क्यों करना है तो आए वो भी देखते हैं दोस्तों दुनिया में तो थाई इंडिया में भी ये network marketing business बहुत तेजी से बढ़ रहा है इसको as a syllabus ले लिया गया है पढ़ाना शुरू कर दिया गया है इसका कारण क्या है कि आने वाले 2-3 सालों के अंदर billion dollar का business इंडिया में पढ़ने वाला है network marketing के अंदर जिसके turnover around 25 billion INR आ की गई है यानि कि 2025 तक 25 billion INR का ये business बन जाएगा network marketing business बन जाएगा इंडिया के अंदर देखो कितनी बड़ी potential है कितनी बड़ी possibilities हैं इस network marketing के अंदर अभी network marketing के पाच ऐसे benefits की मैं आपर बात करने वाला हूँ जिनको जानने के बाद आपको लगेगा कि हाँ network marketing हर किसी को जरूर करना चाहिए या कम से कम मुझे तो करना चाहिए ऐसा आपको feel आएगा ऐसे benefits मैं आपको network marketing के बताने वाला हूँ तो पहला जो इसका benefit है वो है immediate start yes immediate start ये पहला benefit है for example अगर आपको कोई traditional business start करना है तो आपको पहले showroom लेना पड़ेगा या rent भरना पड़ेगा फिर उसका पुरा structure तहियार करना पड़ेगा उसकी fitting करनी पड़ेगी then आपको पुरा काफी सारा माल उसमें डालना पड़ेगा तो जाके कहीं आपकी bigger start हो पाएगी आपकी कुछ sale वहां से start हो पाएगी समझ में आगया ये सारी process में आपका बहुत सारा time काफी जारा पैसा लगेगा मतलब लाखो रुपे लगा कि आप एक दुकान या एक showroom start कर सकते हो दोस्तों ये showroom start करने के बाद क्या guarantee है कि वो business चलेगा अगर चल जाता है तो अच्छी बात है अगर नहीं चल पाता है तू देखो आपका कितना बड़ा नुकसान है network marketing में बिल्कुल उल्टा है आपको थोड़ा सा पैसा लगाना है थोड़ा time देना है और आपका business साथ के साथ start हो जाता है आपने एक form बरा, आपने document दिये और जो भी एक minimum purchase है 1000-2000 रुपे की होती है या वो 5000-5000 की भी हो सकती है ये भी कोई लाखों की बात नहीं हो रही है थोड़े से amount के साथ immediate start कर सकते हूँ आज आपने order डाला आज इस product को आप retail कर दीजिए आपके पास उसका profit आ गया means आपका जो business है वो एकदम से start हो गया दोस्तों network marketing में एक बहुत अच्छा एक और benefit है वो क्या है कि अगर दुकान खोलनी है तो लाखों रुपे लगाने के बाद भी बहुत सारी सिरदर्दी भी उठानी पड़ती है overhead बहुत सारी cost उसमें जुड़ जाती है network marketing में ऐसा कुछ नहीं है आपने एक minimum order डाला business के साथ associate हुए आपने उसे product को retail किया तो आपका business साथी साथ start होता है कोई overhead cost आपको नहीं पड़ती आपको कोई खर्चा नहीं पड़ता आपको सिर्फ product refer करना होता है लोगों को उसके बारे में बताना होता है बंदे नहीं जोड़ने हैं बंदे जोड़ोगे तो business नहीं चलने वाला ये एक pure literal business है इसे business की तरह कीजिए understanding के साथ कीजिए दोस्तो network marketing या MLM business या direct selling इसमें involved होने के बहुत सारे reasons हैं मैं आपको एक और एक बहुत solid reason इसमें बताना चाहता हूँ आप कोई भी local business जब करते हैं तो उसके लिए आपको training कोई नहीं देता समझ में आ रहा है ना local business के लिए आपको कोई भी training नहीं देता जो school हो में पढ़ाया जाता है उससे हम job करते हैं यानि कि business करने के लिए training नहीं मिल रही और जिस चीज़ के जिस चीज़ के हमको training मिल रही है जो चीज़ हमें सिखाई जा रही है उससे हम business नहीं कर सकते हैं उससे हम सिर्फ job कर सकते हैं बट जब आप network marketing में आते हैं तो companies आपको यहाँ पर training देती हैं business build करने की training देती हैं जो कि almost free of cost होती है कुछ cost लगती भी है लेकिन वो तब लगती है जब आप higher trainings में जाते हैं बट initially सारी trainings लगबग free of cost होती है वो trainings आपको सिखाती है कि business को कैसे build किया जाए और ऐसा क्यों होता है क्यों free trainings होती है क्योंकि देखो आपका काम जब बढ़ेगा तो company को profit आएगा और company को profit आएगा पर लेकर जाना आपको ज़्यादर से ज़्यादर trainings देना तो हमारा जो इसमें benefit है वो है trainings मिलना वो trainings मिलती है जो हमें local schools के अंदर हमारी education के अंदर हमें नहीं मिल पाती network marketing में हमारा जो next benefit है वो है हमारी residual income यानि passive income दोस्तों जब हम कोई business करते हैं या कोई job करते हैं तो जितना हमने काम किया होता है उतने का ही पैसा मिलता है जो हमने एक बार business कर लिया एक बार हमारे पास income आ गई बट network marketing में उल्टा होता है जो आपने एक बार network setup कर लिया इनकेस आप एक महीना दो महीना उससे गयब भी रहे तो भी आपके पास पैसा लगातार आता रहता है आप vacations पे हैं या family के किसी कारण से आप business नहीं कर पा रहे हैं एक महीना दो महीना आप involved नहीं है बट आपकी team काम करती रहती है और वो पैसा आपको देती रहती है वो पैसा आपके पास आता रहता है ये beauty है network marketing की जो लोग इस field में हैं जिनोंने अपनी life के तीन से पांच साल इस field को दे दिया है वो लोग इस beauty को enjoy कर रहे अब network marketing के पांच में फाइदे की हम बात करते हैं पांच में reason की बात करते हैं कि आपको क्यों करना चाहिए network marketing में जब भी हम involve होते हैं तो हमारा कोई ना कोई reason तो होता है हर किसी का personal reason होता है कि कुछ लोगों का पैसे reason है कुछ लोगों को job security चाहिए कुछ लोगों को part time income चाहिए ये सारा कुछ होता है बट ये सब के साथ एक बहुत अच्छा benefit जुड़ा हुआ नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर वो कैसे देखिए अगर आप एक shop खोलते हैं तो आपका business एक महले तक एक city तक ज़्यादा से ज़्यादा एक state तक सिमित रह जाता है और आपको बहुत ज़्यादा service भी देनी पड़ती है अगर आपको पुरे state को cover करना है तो आपको courier का देखना पड़ेगा आपको transportation का देखना पड़ेगा वो सब कुछ आपको देखना पड़ेगा सही है बट network marketing के अंदर ऐसा नहीं होता आपको क्या करना होता है आप सिर्फ एक बार अपने साथ किसी को associate कर लीजिए उसको basic training हो जाए उसके बार वो खुद से खुद काम करता रहता है यही beauty है इस field की कि network marketing business के अंदर आपने किसी को एक बार plug-in कर दिया system में वो automatic बंदा काम करता रहता है और आपके पास पैसा आता है आप boundaries को break कर सकते हैं because सारी की सारी service जो overhead खर्चे हैं वो सारे company के हैं company ने courier करना है company ने transportation arrange करनी है company ने products manage करने है company ने delivery करनी है सारा का सारा जो accountability है वो company ने देखना है आपको सिर्फ और सिर्फ अपना network create करना है और उसके education system के साथ plug-in करना है जब वो सीख जाएगा अपना business वो develop करेगा और जैसे जैसे उसका business develop होगा आपका business भी develop होगा उसकी team बढ़ेगी आपकी team भी बढ़ेगी उसकी income बढ़ेगी आपकी income definitely बढ़ेगी तो ये है beauty इस network marketing business की network marketing के अंदर कोई भी foundation नहीं आप इंडिया में एक कोने से बैठके इंडिया के दूसरे कोने तक business को फैला सकते हैं दुनिया के एक कोने में बैठकर दुनिया के दूसरे कोने में अपना business फैला सकते हैं ये beauty है network marketing के इसमें कोई foundation नहीं है आपको सिर्फ plug-in करना है training देनी है या उनको training में invite करना है online training के बहुत सारे options मौझूद है जैसे जैसे आपकी team के लोग trained होते चले जाते हैं आपका business build होना शुरू हो जाता है दोस्तों ये सारे फायदे है network marketing business के so मेरा मानना है कि अब तक आप सब को समझ में आ गया होगा कि network marketing business के basic important benefits क्या है और इंडिया में इस business का future क्या है इसलिए मैं दोस्तों आप सबी से request करना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक network marketing business शुरू नहीं किया है तो आज ही अभी इसी वक्त उस व्यक्ति से संपर्ग कीजिए जिनोंने ये वीडियो आप से share की है उनसे मिलिए वो आपको बताएंगे कि network marketing business कैसे शुरू करना है और आज ही network marketing business शुरू कीजिए ताकि आपका परिवार भी दूसरों से पीछे ना रहे मिलते हैं दोस्तों next video में तब तक के लिए thank you and wish you all the best